इसके दोरान होली मनाने पर सरकार की ओर से कोई पाबंदी नहीं लगाई गई है लेकिन होली के सारचिनी कारकरमों के अलावा दूसरे कारकरमों और जुरूसू के लिए भी प्रशासत इसे लेनी कोगी ग्रामिट शित्र में ग्राम पंचास तर पर और शेहरों में भी वाट सतर पर नोडल अधिकार या करमचारी की तनाथी की नर्देश भी जारी कर दे गए हैं यानि की कोरोना को लेकर मुख्यमंतरी काफी जादा सतरक और अलर्ट हैं इसको लेकर मिटिंग भी रखे गई थी संकल्प दूबे हमारे रिपोर्टर तमाम जानकारी की साथ संकल्प ये मैतुपुण मिटिंग माने जा रही है कोरोना काल की मत देनल सर क्या कुछ निर्देश जारी करती गए करमचारी हो जिब बिल्कुल कोरोना के बड़ते प्रकोब चरते शाषन की तरफ से सकत निर्देश जारी किये हैं जिसमें मुक्यमंत्री के अध्यक्षता में बैठक हुई और बैठक में रिश्चित किया गया है कि कोरोना के फैलाओ को रोकने के लिए सबी एतियाती कदम उठाय जाने और सबी अधिकारियों को निर्देश दी गए कि किसी भी तरह के कारिक्रम का आयोजन ना हो कोई जुलूस नहीं निकाला जाए अगर कोई जुलूस निकालना है या सारजनी कारिक्रम करना है तो उसके लिए प्रशाषन की अनुमती लेनी होगी इसके साथ ही अगर बात की जाए होली के जो आयोजन होते है होली के कारिक्रम होली का देहन को लेकर किसी प्रकार की कोई रोक नहीं लगाई गई है लेकिन मुखमंत्री का साफ कहना है कि जो नोडल अधिकारी होंगे जिले के गाओं के उनकी जिम्मेदारी है कि कोरोना प्रोटोकॉल का पालन कराते हुए सभी कारिक्रमों का आयोजन किया जाए ऐसे में लगतार स्कूलों में जो अभिवावकों के अंदर डर था स्कूल भेजने में बच्चों को कहीं न कहीं कतरा रहे थे कि स्कूलों की जुटी 31 तारीक तरक रहेगी और उसके बाद भी माना जा रहा है कि अकर कोरोना का प्रकूब बढ़ता है तो इसको एक्स्टेंट किया जा सकता है अब ऐसे में लगतार अधिकारीों को भी निडिश दी है मुक्मंत्री ने जिनकी जिर्मदारी है चुटी इक करिए बड़े पैसले के लिए जारी ये कर दीश जारी कर दे गा है कि कोरोना के प्रतिश सज़क रहा जाए जागरूक रहा जाए आप बने रही है बेड़त लlagen अतार आगे भी आपसे लेते रहेंगे संकर आगे बढ़ते कोरोना के बढ़ते मामलों को